हेलो गाईज, वालकम बैक इंग केट कॉम लैब आज हम लोग प्लानिंग के बारे में तुरू अथा डिस्कुस करते हैं प्लानिंग हमारा एक वह बेस डिजाइन होता है जो हम लोग क्लाइन के रिकार्मेंट के बेसेस पे डिजाइन करते हैं एक्साम्पल अगर कोई कलाइन्ट हमें अपना कोई प्लॉट के एरिया देता है और उस एरिये में हमें जो जो चीजे क्रियुएट करना होती है ठाट कॉल प्लाइन सबीं को मालूम होता हूं लेकिन Yap कुछ चीज़े हमको नहीं पता होती है और वो क्या होती है वो होती है आर्किटेक्ट्चर डिटेल की प्लान बनाने का एक सही तरीका क्या होता है यह प्लानिंग में बहुत सारी चीजे हम लोगों को एड्र करना होती है बहूत सारी कुछ टेक्शनी कर चीजे होती है उनको हमको देखना होता है और उसे की बैसेस पर हम लोग अपने प्लान को रिरेट एक करते हैं और वह कौन-कौन सी क्या हूं कि जो नॉर्मल डिप्लोमा या फिर बिटे को अलब अच्छा होता है वो नॉर्मल प्लान बना लेता है लाइन के तुरू वाल्ड खिच लेगा डोर विंडो देगा बस दिस इता ले आउट बट अगर हम एक वरकिंग ड्राइंग की बात करें एक टिपिकल डिटेल की बात करें उसका थूड़ा सा मैतट चेंज रहाता है उसका कामकरने मतलल ही होता है कि आपको बहुत सारी डिटेल को मेंशन करना होता है बहुत सारी टैगंग टैग मेंशन करने होते हैं और कुछ structure की चीजे भी हमें अड़ करना होती हैं तो आज हम उसी टॉपिक को बात करते हैं कि अब हम जो बेसिक ले आउट बनाएंगे तो उसको हमें कैसे बनाना है और क्या-क्या उसके सही मेथट है पहली चीज मैं बताना चाहूंगा कि जब भी हम लोग अपना प्लान क्रियेट करते है तो सबसे पहले हमारा आता है क्या ground floor का प्राट हम लोगों को जब ground floor का पूरा design complete कर लेना है तो थो हमें उसमें एक चीज ज़रूर देनी है that is called grid plan काऊगे किया यह grid plan क्या है मैं थोड़ा सा चीजे जब तक मैं बताना दूं सही से तता मज़ा नहीं आता है लगधा कि आदिय दूरी चीजे आप तक नहीं है ग्रिट लेयाओट या ग्रिट प्लान एक और टाम होता है कि कॉलम लेयाओट बकी तो और कुछ भी है मैं लिखता जाओंगो तो पूरी रात चली आईगी सिवें प्ले मैं स्टार्टिंग करता हूं यह वाले से नंबर वन ग्रिट प्लान आगे से हमें शायदान रखना कि ज करना प्लान को बनाना और थोड़ा था डे कुरिट करना लाइक डेटेल देना आप कोई किसरीन की बात क्या कि मसे त्थे ततो भूश दे देता हूं में हची देता में कलर देता हूं लेर सब्सक्रानृट हो गी नहीं होती है एक बैसिक चीज़ आट परएज बाटेड़ु ग्रिक्ट लयाऊट को आफ को एम्पोर्टइंट पार्ट होता है हमरी ड्वाइंग का जिसमें हम लोगों को अपने वाल्ट के थूरू क् कॉलॉम्स मेंशन're करना होते हैं कि काहां काहां पर कॉन-कॉन से कॉलॉम्स की कॉलॉम्स कि पोजेशन आ रही है तो कॉलम की पुजश्यस है इसलिए मेंसेट करना होती है कि भीज़न ही होता है कि रॉड मगुंगि का मोग ही हम साइट पर काम करते हैं तो हमारी पार सब मैं बहूत पहले करिए वीडियू क का मैं कि बनाने की हम आप प्लीज की नि subtitle थी यह उनके घंड है दिक्ट मुट में भी आचे वहां जाकिए ना वीडियोस में प्लान करने की हम लुग क blush तो सबसे प्लान में हमें करना क्या है सबसे पहले हमारे पास जितना भी एरिया होगा मेरे पास वाल्स ऑलेडी है एक छोटा सा लियाओट हमारी वरकिंग का जिसमें भी काम कर रहा हूं तो यहां पर आप क्या देख रहें एक वाल है विंडू है टेक्स्ट है और कॉलम्स की पोजिशन की बात करें तो हर कॉलम को डिफाइन करा जाता है एकॉर्डिंट रूदा स्ट्रक्चर एंटर लोड की कितना लोड आ रहा है अभी इस मैटर में पचले में ना पड़ो इसको स्किप करता रहा है क्योंकि स्ट्रक्चर का बाट है एक्स्प्लेन करूंगा कुछ चीज जाए जाकर रॉअण पैला पॉइंट कि ग्रिट्र रियाओट कैसे बनाते हैं कॉलम के उसकन करते है फैले इसे फोकस करते है पॉर्ट पोईचिशन डपन करती इस्टर के ऊपर कोई भी ऌफ सकती यह दे जोसोटीस दोच्शोटीस डवतन सटिस्प्ले फैस्टोंटीस बैंक कै जो जहां जहां पर आपको कॉलम्स को देना है ठीक है जो जो आपकी पोजिशन कॉलम्स की होगी आपको एक सेंटर लाइन क्रियेट करने है तो मैं क्यों ना मैं जीरो से स्टार्ट कुरूं ज्यादा बेटर रहेगा ना कि रिजन क्या होगा कि चीज थोड़ा सा क्लियर हो जाएंगे और मैं जबते चीज ब्लुक्र क्लियर बताओ ना तो मुझे मज़े लगता कि मैंने फॉर्मल्टी करती बच्चों के साथ तो मैं यहां पर जितने भी कॉलम्स हैं उन सब को रिमूव करती है तिफैशन के छगे क्लियर कॉलम्स की ब्चंप उस्टेς करें चिकेए कॉलम्स को मैंने पहले हैं मैं इन देये नगलू कर रहा हूं हृँ को दिखा देता हूं यहाँ दो कॉलम्स है हमारे पास यहाँ थीं प्लान बनाने के बाद एक चीज का ध्यान रखना हम आप लोगों से एक चीज बताना चाहेंगे लेकिन उसमें एक option होता है जो कहलाता है क्या लाइन वीट अपके कि लिए कर लेक्ट को अंकर लेना अपने कोई रख सकते हैं अब लाइन वेट से क्या होता कि चीज देखो थोड़ा सा कलिया नजर आती है ठीक है ना जाता थिक नहीं करनी है आप ल्ड़ एंटर करोगे तो म को मतलब होता है लाइन बीट और यहाँ पर अगर मैं आपि एक्जामपल ले लो मैं देहता हूं 14 टो यहाँ पर कुछth भी विजिबल नहीं होगा है तो मैं करना क्या है यहाँ पर अपने ड्राइन में कॉलम की पोजिशन मेशन करना है तो सबसे पहले क्या काम है सबसे पहले तो यह है आप सेंटर लाइन निकालों गए वैसे तुम्हें एक काम और भी कर सकता था मैं आपको बताना चाहूंगा मैं आप वीडियो को दो से तीन वाल्स का अपको चैंटर क्रियेट करता है अब सिंपल तरीका क्या है कि एक्जाम्पल लो अगर मैंने आप रक्टेंगल ले लिया और डी एंटर करके नाइन भाइन में कि हमने आप प्लेस कर दिया ठीक है यह रटेंगल आगे हमारे पास सेंटर लाइन यह निकल आएगा और कॉपी कर दो यह ज्यादा अच्छा रहेगा अब कॉपी करने से बेनेफिट क्या रहेगा कि सेंटर लाइन ट्रैक करने में दिक्कत नहीं आएगी वैसे आप क्या करोग नहीं है वो जादा easy रहेगा आप लोको के लिए तो मैंने क्या करा यहां पे कॉलम्न प्लेस कर लिए जन अगे मैं कॉलम्स के कर लिया इस वाली पूजिशन पर एक पूजिशन हमारी यह आ गई और बाकि भी मैं संटर लाइन निकालने के बाद भी कॉलम दे सकता हूं तो अभी मैं कॉलम इसलिए प्लेस कर रहा हूं ताकि संटर लाइन भी हम एजली ट्रैक कर सके ओके हम नेस्ट हम करते हैं पेर से कॉलम को कॉपी करेंगे और हमारी यहां पर इस वाली पूजिशन करेंगे यहां से र्क्त्रैंगल को और यहां से शिफ्ट करके यहां ले आएंगे ऑंडू और एक आजयेंगा हमारा इस पोजिशन पर देर अगेन हम नृएं व updat हैं चुन आग इसके अगर पूजिशन ट्रैक करेंगे इसको कपी कर लेते हैं कॉलम्स की जो इस्टेंटर्ड होती है साइज जो साइज के जो साइज होती है स्टेंडर्ड वह हमारी मानी जाती है कितनी 9 x 9 230 x 230 लेके चलते हैं और कॉलम का जो gap होता है बतलब एक कॉलम से दूसरे कॉलम के बीच की जो दूरी होती है standard 3 to 5 मिटर होती है याद रखता है यह चीज़ एक कॉलम से दूसरे कॉलम की बीच की दूरी 3 से 5 मिटर तक रखी जाती है ओके और उसी की बेसेस पे कॉलम दिया जाता है तो मैं अभी थोड़ा सा जल्दी जल्दी यहाँ पे कॉलम को प्लेस कर लेता हूँ 1, 2, then 3 and one more कॉलम and this point last में हम आते हैं इसको मैं यहाँ पे प्लेस कर लेता हूँ correctly second position हमारी आएगी की इस position पे याद रखना जरा से भी गलती अगर हो जाएगी कॉलम प्लेस करने में तो structure में बहुत गड़बड़ी हो जाएगी और फिर उसको यह होगा कि उसको ठीक करो करक्शन्स फगर आकर उसमें और साइट पे फिर दिक्कत हुए गलत हो गया साइट पे भी आपको काफी दिक्कत का सामना करना पड़ेगा तो यह वो ट्राइस होती है जिनको बहुत ही हमें एक और ट्ली बनाने पड़ती है कि चिसका दिहान रखके हैं में कि यह तो क्लाश की पूजिशन आइटिंक अमने अपर आलमोस्क दे दी है यहां पर भी हम एक कॉलम से देंगे इस पॉइंट टू दिस पॉइंट इसको में डिलीट करते हैं ठीक है यह हमने आपर बेसिक कॉलम दे दी है चीज़े समझ में आ गहीं होगी कि कॉलम को कैस प्लेस करने की अब हमने राटेंगल बना की कॉपी कराए कॉलम्स नहीं दिये मतलब कॉलम्स का कलर फिल नहीं कराए कुछ लोग कहते हैं कि यह कैसी यह क्या बता रहे हैं यह तो पहली कॉलम लगा दे रहे भाई सेंटर लाइन ग्रीट तो हम बाद में बनाएंगे ताकि इसक अपनी एक्सप्रियंस कुछ अलग से एक्सप्रेंट करते मैं एक्सामपल लेता हूं वो कहेंगे सर आप इसको एक्स्टेंट कर लीजिए मैं कहूंगो ठीक है और जब मैं यहां पे एक्सलाइन दोंगा कंस्ट्रक्शन लाइन तो बताईए मैं इसका मिट पॉइंट कहां स आप मुझ इसका जवाब दिजी तो प्राभ मुझे से कहेंगे कि सब आप काम करिए आप यहां पे एक लाइन खीजदीजे मैं कहुंगो ठीक है मैं यहां फिर यहां पो लयंगा देता हूं और लाइन को ड्रा करने के बाद फिर मैं घंट अबर उसको एक्सल लेके ड्रा करूंगा तो यह तो बेवाब कुफी होगी तरीके से काम बढ़ाना हो गया ना चाहते तो मैं आपको बता सकते लेकिन क्यों चीज गलत है अब हम क्या करेंगे हम लेंगे एक्सलेंट है नमबर दो पॉइंट एक्सलेंटर करना और जो कॉलम वर्टिकल है होरिजन्टल है नीचे से सेलेट करना कमांड लाइन में होरिजन्टल या वर्टिकल मैंने का होरिजन्टल एक सेंटल लाइन यह आया है इसली पकड़ लिया एक कॉलम यह है इसको ट्रैक करा दूसरी प कितना बचेगा रिखू को सेफ करना है अब मैं लेता हूँ वर्डिकल में एक सेंट्रलाइन यह आया दूसरी कॉलम्स की पोजिशन हमारी एक यह हो गई उसके बाद एक कॉलम्स की पोजिशन दैन एक यह पोजिशन कॉलम्स की हो गई ठीक है बहुत ध्यां से देखना है कि कहां पर एक कॉलम्स हमारा यहां पर था ठीक है ओके यह भी कॉलम्स हो गया हमारा और वर्टिकल कॉलम में हमने यह सारे ले आएगा यह भी ठीक है दूसरी पोजिशन वर्टिकल यहाँ पर किलिक करो सेंटर में ओके यह और रोजन्टल हो गए और यह वर्टिकल हो गए चलो इतना समाझ में आगया अब एक काम करो आप जब किसी वर्किंग ड्राइन को देखो गे ना किसी प्रोफेशनल की तो आप ज से कुछ डिस्टैंस पर बनाएं कंफ्यूज होने के जरूत नहीं बिल्कुल भी वह स्पेसिंग आप अपने कोडिंग मेंशन कर सकते हो देट्स नॉट इंपोर्टेंट कि कितना देनी है ओके तो हम यहाँ पर एक काम कर सकते हैं कि यह ऐसे इस तरह हम एक रफली आइडिया लेके एक ड्राडंगल टाइंगल करके हम फट असके बाहर की लाइन को ट्रीम कर देंगे और अक्टैंगल को डिलीट करने के बेनेफिट क्या मिला एक बिल्कुल परफेक्टली हमें एक को रेट डायमेशन के साथ चीज़ें मिल गई ऌके यह चीज तो समझ में आ गई होगी अची तरह अब जहाँ जहां हमारे कॉलम को ने कि इसी के वे में जाके मैं प्लेस कर लेता हूं इतना तो समझ में आओ सम cómo घृष और नंबर दो पॉइंट। हम जो गिरिग लेते हैं हम जो सेंटर लाइन यहां पर ट्राइक करते हैं उस सेंटर लाइन को अगर देखेंगे तो सेंटर टू लिया जाता है और एक बात का ध्यान रखना आप लोगों से मैं हमेशा कहता हूं कि लेयर पर काम करना प्लीज लेयर पर काम करना यार आप लोग महनत नहीं करना चाहते हो सोचते हो बताम प्रोफेशनल बन जाए एक बैडिसन खा के बस कोई भी ब मैंने यहां पर क्रियेटिंगं करी है आपको समझाने क्लिए मैं आजरी याप ही एग्जामपल लिया Center2 को मैंने OK करा, OK करा, अब सारी मैंने grid line को select करके वापस जाके हमने वहाँ पर Center2 को add करा लिया, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, CH enter, मैं explain कर चुका हूँ, अपनी हर एक वीडियो में, CH enter करके हम यहाँ पर क्या करेंगे, line type, 5, OK, 50, increase करते चले, I think better है, अगया, अब मैं समझाने के purpose से इसका color थोड़ा सा change कर देता हूँ, color effect यह है, लग रहा है अब, grid layout हमारा ready हो क्या है, अब आती है बात, कि हमें इसे करना है fill, column को हमें करना है fill, तक पता चले कि column है हमारे पास, gd एंटर करो, gd होता है coloring के लिए, और अपना एक ऐसा color बनाओ, जो आपका ज्यादा highlighted ना हो, एक बात बता देता हूँ, pick point मत लेना, select object लेना, और फटा फट, जितने भी column हैं, उनको select करते चले जाओ, तो क्या होगा, तो होगा यह कि जो आपके columns है, वो automatic उस object को फिल करता चला जाएगा, तो यह होता है, एक simple method, fast method working का, कि इस तरह हम, बाकि अगर आपको जो better लगे, अगर आपको लगता है कि हमसे जादा भी fast अगर आपके पास कोई tricks है, then you can use, इसमें कोई problem नहीं है, आप अपनी, कोई भी working, fast working, कोई भी command यूज़ कर सकते, उसमें कोई rules regulations नहीं हमने add करें, तो मैंने जल्द जल्दी सारे columns को fill कर लिया है, और ok कर दिया, clear हो गया, सारे columns proper तरीके से mission हो रहा है, grid भी हमारी proper तरीके से आ रही है, इसमें, नमबर दो पॉइंट, अब हम बात करते हैं किस चीज़ की, कि columns में लिखा होगा, c1, c2, c3, एक बात का ध्यान रखना, अगर column सेम है, मैं अभी बात, बात में करूंगा, c1, c2, c3, कहां पे देते हैं, यह ऐसे नहीं कि प्लान में डाल देना, c1, c2, c3, बहुत समयदार ब होगा, उसे कहते हैं, column layout, हम अभी काम, अभी हम क्या कर रहे हैं, हम अभी working drawing बना रहे हैं, मतलब एक layout बना रहे हैं, उसमें हम दे रहे हैं, center line और column, लेकिन column का layout एक copy करके अलग रखेंगे, ठीक है, जितना समझाओंगा, जितना समझाओंगा, चीज़े बलती जाएंगी, बस जो चीज़े explain करना हूं, उनको परे focus करना है, अब हम एक क्या करना है, हमें in grid को, in bubble को add करना है, एक तरीका बताता हूं, वैसे तो चाहों मैं copy paste कर सकता था यहां पर लेकिन नहीं, आप क्या करना, आप एक text लिखना है यहां पर, और उस text में डाल देना, a, b, c, d, कोई भी, type करने के बाद, express tool में आना, यहां पर एक option होता है, in close object, select करने के बाद, enter, नीचे पुछे का distance, कुछ भी ले लो, क्या लेना है, circle, वो दो बार, enter कर दो, correctly आ गया, circle बनाने की ज़रूत नहीं पड़ी, यहां बे मेरा कहने का मतलब यह था, कि लोग क्या करते हैं, फुर अब इसी को मैं फटाफट कॉपी कर दूँगा, जहां जहां पर हमारे columns गए हैं, वहाँ पे हम कॉपी करते चले जाएंगे, इस तरह, और जो tagging हम उपर करेंगे, उन्हीं tagging को हम कॉपी करके, नीचे ले आएंगे, point to point, अब करना क्या है, फटाफट, बी, डवल क्लिक, C, डवल क्लिक, D, डवल क्लिक, E, रीनेम करते जाओ, S, अब नीचे भी चेंज करना पड़ेगा, दिलिट कर दो, क्यों बार बार हम टाइप करेंगे, इस नी मैनत क्यों करें, आट्रो केटे जब इस फैसिलिटीज है, उपर वाले को tag को, रीनेम करो, और कॉपी करके, नीचे क्या करेंगे, दोवारा है स्टाइक को select करेंगे, और यहां से उठाएंगे cod, coddend points से और यहां place करतेंगे, और हम इनको भी coddend to coddend place करते चले जाएंगे, तो यह होता है एक तरीका grid plan का, जिसमें हम लों columns की position मेशन करते हैं, आज से अपने working में start कर देना, थेको उपर वा भंट्टु सिरी दें डवल किलिक फोर एंड डबल किलिक फाईव और सीक्स और इनिस टैग को सिल्ट करना और सी ओ bewirty एंटर करके आप इसके कॉढ़न से उछाया के दूसरे प्रिष कर दे घर अब लग रहा है कि हमारा वाकिए में हम किसी वर्किंग ड्राइंग पर काम कर रहा है तो ये वो सारी चीज़े होती हैं कि अगर आप इनको सीखोगे एक परफेक्ट वे में तो मुझे उमीद है कि जॉब में दिक्कत तो नहीं आईगी जब आप इन सारे चीज़ों पर वर्क कर लोगे अब अगले पॉइंट पर बढ़ते हैं इतना करने के बाद आपका काम क्या होगा आपका काम होगा हर एक कॉलम की डामेशनिंग को मेशन करना अब बोलो कैसे डी एंटर डामेशन देने से पहले एक काम करना डी एंटर करके अपनी खुद की सेटिंग करना और कालम के सेंटर टू सेंटर की डिस्टैंस को निकाल देना तो मैं काम करता हूँ यहां पर मोडिफाी पर आता हूँ और मोडिफाइब आने के बाद एरो को ले लेता हूँ और कि टेक्ट्ट टिक sorry הוא 5 screw size है एकिए कर लेता हूं टैक्स्ट को हम यहाँ पे ले लेते हैं not in case हमारा 6.00 मुझे थोड़ा हो गया है कोई बात नहीं हम लोग चलते हैं और टैक्स्ट को जल्दी से जाके वहाँ पे चेंज कर लेते हैं ऑगया अब क्या करोगी कॉलम की डिस्टैंस मेंशन करनी है प्रॉपर तरीके से और करके जहां जो कॉलम है क्लिक करते जाओ महनत कम लगेगे करने के बाद 6 इंचे लिया था हम 9 इंचे करने के परपस से ओके तो इसी तरह आप इस कॉलम के सेंटर से इस कॉलम के सेंटर डा डिस्टेंस इस थाटीन और मैं जैसी कांटीनियों पर क्लिक करूंगा और वहां पर फटा फट क्लिक करता जाओंगा और डिस्टेंस वो निकालता जाएगा टाइम मेरा बच जाएगा तो यह एक तरीका होता है हमारा वर्किंग का की ग्रिट लियाउट कैसे बना देते हैं बात अभी मेरी खातम नहीं हुई है अभी एक स्टेप और बागी रहे गया मैं कां क्लिट कर लेता हूं ताकि फिर मैं आगे आपको एक्स्प्लेंट कर दूँ एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है इतना करने के बाद जब हमारा ग्रिट लियाउट बन जाएगा कॉलम्स की पोजिशन चली जाएगी तो आप इसी पूरे प्लान को कॉपी करके ले आएंग आएगा क्यों क्योंकि यह हम देने जा रहा है क्या कॉलम्स ले आओट कॉलम्स में हमेशा याद रखना श्रिफ और क्या रहता है क् अप कॉलम्स की पुजिशन और गे हम एक इसारी चीज़े लेएर पे पूट कर देते तो हमको इतनी मेहनत नहीं करना होती जितनी मैं ही गलती करता हूं अब तिक्कत कहती है मैं वर्किंट राइंग पर काम कर रहा था चीजे भाई में भी मैंने कम्प्लीट नहीं करी थी आपको बताने के मारे वहाँ पर हमने में ऐड़ाउन कर दिदे तो कोशिश करता हूं इसको मैं कम्लीट करके अपने फढल arqu हम लोग पढ़ते हैं यह सारी वार्स मैं टिलिट कर देता हूं और select similar करके देखते हैं इसको हम यहां से हटा देते हैं और delete कर देते हैं कुछ काम हमारा आसान हो गया क्या रहे गया? स्रिफ columns की position this is called column layout अब इस column layout में आपको कुछ नहीं मिलेगा स्रिफ और स्रिफ columns की position मिलेगी और कुछ नहीं होगा select sim इसको भी माइका लेता हूँ select similar और बाकी के text को deselect कर देता हूँ और इसको भी deselect कर देता हूँ then इसको भी deselect कर देता हूँ यह थोड़ा सा tile taking part हो जाता है okay and delete okay short तरीका अब यहां पे आप उसको बताओगे कि आपका कौन सा c1 है कौन सा c2 है आप क्या करोगे आप यहां पे mention करोगे c1 और जो भी है मैं एक example ले रहा हूँ that will be present with c2 तो मैं क्या कर रहा हूँ अभी सिर्फ आपको समझाने के लिए मैं यहां पर c1 c2 का टैग लगा के दिखा दे रहा हूँ और अपने working में आप अच्छे से करना इसको c1 this is also c1 and c1 and here like c2 होगा तो यहां पे c2 like यहां पे c3 तो इस तरह हमारी working होती है तो कोई यही method है architecture architecture जो आर्किटेक्ट जिस तरह काम करते हैं और इसी को सीखना है हमेशा यह जखना software तो कहीं भी सीख लोगे हर जंगा विलेबल है बट वर्किंग पे ध्यान दो सही जंगा वर्किंग सीखो that is very important okay तो c1 c2 हो गया and last one more thing की dimensions पे आके columns की position बताओ की भाई साब यह में columns का साइज हमारा nine into nine inch होगा अभी मैं ज्यादा देखो time लगेगा मैं सिर्फ नावर बता रहा हूं आप dimensions वगरा edit कर लेना अपने recording यहां से nine by nine का मेरा column जाएगा तो एक इसे छोड़ा बेसिक हमने एक आपके लिए कि हम लोग working time पर काम कैसे करते हैं और यह हमने उसका छोटा सा पार्ट आपको यहां पर बना की दिखाया तो इसी तरह हम लोग columns के साथ साथ एक पलिद भीम की ड्राइंग भी बनाते हैं और फुटिंग लैउट भी डिजाइन करते हैं ओके तो मैं नेक्सक पार्ट में हम लोग फूटिंग के बारे में डिसकस करेंगे कि फुटिंग का प्लान फुटिंग कर लियाऊट कैसे कर लाइता है सेक्शन वगारा पर तो आपन बनाओ तब तब मैं कैसे बनाओ गयर और अगर आप भी हमारी तरह प्रफेशनल लेबल पे वर्क करना चाहते हैं आप हमारे कोर्स को जॉइंड कर सकते हैं विद वेरी लू अमाउंट के साथ मेरा सिर्फ एक एम है वो यह है कि हमारे जितने भी स्ट्रेंट से जितने भी बिगनेर से स्ट्रेंट से उनको प्रफेशनल लेबल की नॉलिज देना ठाकि उनकी वर्किंग में कोई भी दिक्कत फीटर में ना आए तट इस उनली माई एम प्लीज वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक डिफरेंट टॉपिक के साथ और हम लोग वर्किंग डॉइंग के बारे में भी डिसकस करते रहेंगे साथ साथ में की कॉलम के साथ फुटिंग और एलिवेशन सेक्शन डोर विंडो श्यडूल कैसे क्रियेट करे जाते हैं वन बाई वन एक पार्ट के साथ मिलते हम लोग में नेक्स्ट वीडियो में और डिफरेंट टॉपिक के साथ थैंक्यू वेरी मुच पर वाचिंग इस वीडियो थैंक्यू